नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 20 मई 2023 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज वैसे तो देखो हमें बहुत सारे आर्टिकल्स डिस्कस करने थे, लेकिन दो पार्ट्स में आज हम डिस्कशन करेंगे। दो पार्ट्स में क्यों? क्योंकि जैसा आपको पता है आज 20 मई है, आज दोपहर 2 बजे एक लाइव वेबिनार है जो मुझे कंडक्ट करना है, तो उसके लिए काफ़ी तैयारी चल रही है, इसलिए जो आज की न्यूज़पेपर एनालिसिस की डिस्कशन है उसको मैं थोड़ा कम टाइम दे इसका प्रिपरेशन के लिए, तो इसलिए दो पार्ट्स में आज की हम ये डिस्कशन करेंगे। पहले पार्ट में ये दो आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में फिर हम बाकी जो बचे हुए दूसरे न्यूज़पेपर्स के आर्टिकल्स और कल से जो हमने स्टार्ट किया है हिंदू के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं एडिटोरियल के अलावा उनको भी मेंस के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करना। दूसरे पार्ट में हम ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो आप आज 2 बजे जो वेबिनार है उसको जरूर अटेंड कीजिएगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा दोपहर 2 बजे आज OnlyIAS के चैनल पर लाइव। तो पहला जो आर्टिकल आज जो हमें डिस्कस करना है वो SDG गोल से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या है ये आर्टिकल? देखो SDG गोल्स के बारे में आपको पता है, नहीं पता है तो बता देता हूं। 17 गोल्स हैं, 169 टारगेट्स हैं, इनको अचीव करना है सभी देशों को 2030 से पहले। ये वो 17 गोल्स हैं और इसके अंदर 169 स्पेसिफिक टारगेट्स हैं जिनको अलग-अलग देशों को 2030 आने से पहले अचीव करना है। नो पॉवर्टी पहला गोल, दूसरा गोल जीरो हंगर, इस प्रकार से 17 गोल्स हैं। अब देखो 2015 में ये रेजोल्यूशन लिया गया था सभी देशों के द्वारा कि हम ये सारे गोल्स को अचीव कर लेंगे, और समय-समय पर ना रिव्यू भी प्रेजेंट किया गया है विभिन्न देशों के द्वारा, जिसे कहा गया है वॉलंटरी नेशनल रिव्यू, कि मतलब अभी क्या स्टेटस है, कहां तक हम पहुंचे इन 17 गोल्स को अचीव करने की दिशा में। इंडिया की बात करें तो नेशनल लेवल पे नीति आयोग ने 2 बार वॉलंटरी नेशनल रिव्यू सबमिट कर दिया है यूएन के हाई लेवल पॉलिटिकल फोरम पर। सिंपल भाषा में आपको बताता हूं, वॉलंटरी नेशनल रिव्यू का मतलब यह है, जैसे पॉवर्टी को खत्म करना पहला गोल है, तो नीति आयोग ने पूरे देश में एनालिसिस करके बताया कि पॉवर्टी को खत्म करने की दिशा में हम कितना आगे बढ़े हैं, कितना बाकी काम रह गया है। उसी प्रकार से जैसे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट को इतना कम करना है, तो उस टारगेट को टारगेट को अचीव करने की दिशा में हम कितना आगे बढ़े हैं, कितना इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हम कम कर पाए हैं, ये सारी चीजें बताई जाती हैं वॉलंटरी नेशनल रिव्यू में। नीति आयोग ने 2 बार देश के लेवल पर डेटा सबमिट किया है यूएन के हाई लेवल पॉलिटिकल फोरम में। इसके अलावा देखो स्टेट के लेवल पर भी नीति आयोग ने डेटा कंपाइल किया है। स्टेट के लेवल पर 23 स्टेट्स का डेटा लिया है कि कौन सा स्टेट कहां पर पहुंचा है SDG गोल्स को अचीव करने की दिशा में, फिलहाल क्या स्टेटस है।
बट अब इस आर्टिकल में एक नई चीज निकल के आती है। नई चीज क्या है? नई चीज देखो ये है, इवन सिटीज भी अब आगे आ रही हैं वॉलंटरी लोकल रिव्यू करने के लिए। भोपाल पहला हमारा देश का राज्य बन गया है जिसने लोकल लेवल पे रिव्यू किया है कि SDG गोल्स को अचीव करने की दिशा में भोपाल सिटी का क्या स्टेटस है। ये देखो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखो cities most important stake holder हैं एजेंडा 2030 को अचीव करने की दिशा में। एजेंडा 2030 मतलब 2030 तक SDG गोल्स को अचीव करना। एक सौ उनहत्तर जो टारगेट्स हैं ना, उसमें से 65% टारगेट्स ऐसे हैं जो नहीं अचीव किया जा सकते जब तक कि देखो लोकल जो अर्बन स्टेक होल्डर्स हैं वो नहीं पार्टिसिपेट करेंगे। समझ गए? मतलब स्टेट लेवल पे वॉलंटरी लोकल रिव्यू तो हो ही रहा है, बट अब सिटीज़ भी आगे आने लगी हैं। आर्टिकल में राइटर भी एनकरेज करते हैं कि अब ज़्यादा से ज़्यादा सिटीज़ को आगे आना चाहिए और लोकल लेवल पे रिव्यू करना चाहिए। और देखो एक और चीज़, कोई ज़रूरी नहीं कि लोकल लेवल पे जो ये रिव्यू किया जाए सिर्फ अर्बन लोकल बॉडी के द्वारा ही किया जाए, म्युनिसिपैलिटी के द्वारा ही किया जाए। जैसे कई सारे एग्जाम्पल्स हैं जहां पर यूके की एक सिटी है कैंटरब्यूरी, यहां पर ना कुछ रेजिडेंट्स लोकल ग्रुप बना के आगे आए और उन्होंने म्युनिसिपैलिटी को बोला कि देखो हमें वॉलंटरी लोकल रिव्यू करना है। तो वहां पे एक स्पॉन्टेनियस कोलिशन बना लोकल ग्रुप्स का म्युनिसिपैलिटी के साथ में और उन्होंने वॉलंटरी लोकल रिव्यू किया। इवन हमारे आस पड़ोस के देशों में बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे देखो नेपाल में धुलीखेल, बांग्लादेश में सिंगरा और जॉर्डन में अम्मान। इन्होंने भी अपने लेवल पे वॉलंटरी लोकल रिव्यू पब्लिश किया, अपनी अपनी सिटीज़ का स्टेटस बताया कि वो फिलहाल किस पोजीशन में है SDG गोल्स को अचीव करने की दिशा में। अब देखो भोपाल से संबंधित कुछ डिटेल्स पब्लिश की जाती हैं, जैसे कि भोपाल की ना कई SDG गोल्स में परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है और कई SDG गोल्स ऐसे हैं जहां पर भोपाल सिटी को काम करने की आवश्यकता है। लेकिन देखो कम से कम वॉलंटरी लोकल रिव्यू किया तभी तो पता लगा। भोपाल का जो वॉलंटरी लोकल रिव्यू है ना, ये एक प्रकार से कोलैबोरेशन है Bhopal municipal corporation, UN Habitat और 23 लोकल स्टेक होल्डर्स के बीच में। भोपाल में अभी 56 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चल रही हैं और 56 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को अलग-अलग SDG गोल से जोड़ा गया है। तीन पिलर्स बनाए गए हैं। एक पिलर है पीपल का, जिसमें SDG के 1, 3, 4, 5 गोल्स को जोड़ा गया है। 1 goal no poverty, 3 goal good health and wellbeing, 4 quality education.
इतना कुछ आपको डिटेल से याद रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अलग अलग सिटीज जो हैं अपना अलग अलग ढंग से क्लासिफिकेशन करेंगे वॉलंटरी लोकल रिव्यू करने के लिए। एक चीज राइटर ये बोलते हैं, देखो ये बात सच है कि Local Level पे सिटीज वॉलंटरी लोकल रिव्यू करेंगे, उनके पास ना इतना रिसोर्स नहीं होगा कि 169 जो टारगेट हैं जो अचीव करने हैं उनके लिए इन डेप्थ डेटा कलेक्ट किया जाए। ये बहुत बड़ी एक्सरसाइज होती है। तो राइटर ये कहते हैं कोई जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा जो SDG गोल्स हैं उनसे संबंधित वॉलंटरी लोकल रिव्यू किया जाए। हर एक सिटी कुछ इंडिकेटर्स को, कुछ टारगेट्स को चूज कर सकती है इन डेप्थ रिव्यू के लिए। सिटी को लगता है ना कि ये टारगेट उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, उन टारगेट्स की पहचान करके, उन टारगेट्स को आइडेंटिफाई करके विभिन्न सिटीज जो हैं अपने हिसाब से वॉलंटरी लोकल रिव्यू कर सकती हैं। सारे के सारे को करना जरूरी नहीं है, समझ गए। एक पॉइंट राइटर ये बोलते हैं। यहां पे देखो लिमिटेड कैपेसिटी और रिसोर्सेज होते हैं और डेटा भी एग्रीगेटेड नहीं होता, अलग अलग फॉर्म में होता है, अलग अलग जगह पे होता है। तो कोई जरूरी नहीं कि वॉलंटरी लोकल रिव्यू हो वो दो सौ छियासी इंडिकेटर्स को एनालाइज करें, मतलब कुछ टारगेट्स को आइडेंटिफाई करके वहां पे इन डेप्थ रिव्यू किया जा सकता है। बट बस एक चीज का होना जरूरी है, जो रिव्यू किया जाए ना वो एजेंडा 2030 के अनुसार हो। मतलब 17 SDG के गोल्स हैं, 169 टारगेट्स हैं, उन टारगेट्स के अकॉर्डिंग जरूर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने हिसाब से कोई भी टारगेट ले लिया अलग से। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। भोपाल की जो कोशिश है, नई कोशिश है, दूसरी सिटीज के द्वारा भी इस बेस्ट प्रैक्टिस को अपनाया जाना चाहिए। अब इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, G7 Summit में भारत के प्रधानमंत्री मोदी पार्टिसिपेट करेंगे, उनको इनवाइट किया गया है। वैसे देखो इंडिया G7 का पार्ट नहीं है, आपको पता है, इंडिया G20 का पार्ट है और प्रेसिडेंसी इस बार इंडिया के पास है। लेकिन भारत की जो प्रोमिनेंस है, भारत का जो रोल है ग्लोबल पॉलिटिक्स में, वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। इसी वजह से भारत के प्रधानमंत्री मोदी को इनवाइट किया गया है। आप GS Paper 2 को, GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। देखो इंडिया की जो प्रेजेंस होगी G7 Summit में वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखो, देखो G7 के जो मेंबर कंट्रीज हैं ना, वो तो सारे के सारे सैंक्शंस लगा चुके हैं रशिया के ऊपर, बट देखो इंडिया ने उन सैंक्शंस को ज्वाइन नहीं किया है। इसके अलावा कुछ और इनवाइटी भी हैं G7 के समिट में, मतलब कुछ और देश भी हैं जो G7 के मेंबर नहीं हैं बट फिर भी वो पार्टिसिपेट करने आ रहे हैं। कौन से वो देश हैं मैं आपको वो भी एक बार दिखा देता हूं। ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे, चलो अभी आएंगे तो हम देख लेंगे उनको।
ये रहे South Korea, Australia, Brazil, Vietnam, Indonesia और कोमोरोस, कुक आइलैंड्स। तो मतलब इंडिया एक मेजर कंट्री है जो G7 के समिट में पार्टिसिपेट कर रहा है, लेकिन जिसने रशिया के ऊपर लगे सैंक्शंस को ज्वाइन नहीं किया है। जबकि जापान देखो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है। हाल ही में जापान के जो एम्बेसडर है ना इंडिया में, उन्होंने पुतिन को एक मैसेज दिया। उन्होंने कहा G7 Summit में रशिया को मैसेज जाना चाहिए, पुतिन को मैसेज जाना चाहिए कि रशिया यूक्रेन में वार स्टार्ट करने के लिए कीमत रशिया को चुकानी पड़ेगी। अब देखो ये इंडिया पे डिपेंड करेगा G7 Summit में कि कैसे वो इस टफ लैंग्वेज को थोड़ा डाइल्यूट कर पाएगा। अगर जॉइंट स्टेटमेंट आती है तो क्या इंडिया उस जॉइंट स्टेटमेंट पे साइन करेगा जिसमें रशिया को क्रिटिसाइज किया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। दूसरा देखो, इंडिया चूंकि ग्लोबल साउथ का लीडर है, डेवलपिंग और पुअर कंट्रीज का लीडर इंडिया अपने आप को मानता है, तो इंडिया की जिम्मेदारी होगी कि G7 Summit में बताया जाए कि देखो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगने की वजह से और रशिया यूक्रेन वार की वजह से जो गरीब देश हैं उनको कीमत चुकानी पड़ रही है, फूड ग्रेन्स वो इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, फर्टिलाइजर्स के दाम महंगे हो गए हैं, उनकी एनर्जी सिक्योरिटी खतरे में आ गई है। मतलब रशिया के ऊपर लगे सैंक्शंस की वजह से दिक्कत आ रही है गरीब देशों को और डेवलपिंग कंट्रीज को। ये बात इंडिया को बतानी होगी इस G7 के समिट में। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी और भी बहुत सारी इश्यूज पे बात करेंगे, जैसे देखो बिल्डिंग सप्लाई चेन रिलायबिलिटी, जैसे चाइना जो है आपको पता है मैन्युफैक्चरिंग हब है दुनिया का, लेकिन कोविड नाइन्टीन आया तो चाइना से विभिन्न देशों का जो इंपोर्ट है वो खतरे में आ गया, क्योंकि चाइना में कोविड नाइन्टीन की बीमारी आने की वजह से सब कुछ सील हो गया, तो विभिन्न देश इंपोर्ट नहीं कर पाए चाइना से। तो अब एक ना डिबेट स्टार्ट हो गई है कि चाइना के ऊपर सब कुछ ना छोड़ा जाए, सप्लाई चेन्स रिलायबल होनी चाहिए, ताकि समय आने पे ऐसा नहीं कि चाइना मना कर दे दूसरे देशों को, हम ये चीज़ आपको नहीं देंगे। चाइना ने ऐसा किया ऑस्ट्रेलिया के साथ में, ऑस्ट्रेलिया के साथ जब रिश्ते खराब हुए चाइना ने धमकी दी कि हम आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आप हमसे इंपोर्ट करते हो आप हमें नहीं हम आपको नहीं देंगे। इसके अलावा अल्टरनेटिव एनर्जी कोएलिशन, जैसे मिडल ईस्ट से मिडल ईस्ट से अभी ज़्यादातर देश ऑयल वगैरह इंपोर्ट करते हैं जिन्हें आवश्यकता होती है, तो उनका कोएलिशन है। कई बार इंडिया जैसे देशों को दिक्कत आती है ऑयल इंपोर्ट करने में क्योंकि उन्होंने कार्टेल बनाया हुआ है। Next, seeking infrastructure and development aid in the region. जैसे देखो चाइना ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का प्रोजेक्ट चलाया हुआ है। इस प्रोजेक्ट के तहत चाइना इन्वेस्टमेंट के नाम पर विभिन्न छोटे-छोटे देशों को अपने ग्रुप में करता जा रहा है। तो इंडिया का पॉइंट रहेगा वेस्टर्न कंट्रीज से कि आप भी इन्वेस्ट कीजिए इंडो पैसिफिक रीजन में, छोटे-छोटे देशों को मदद दीजिए ताकि वो चाइना के ग्रुप में ना जाएं, उनको चाइना के ग्रुप में जाने से रोका जा सके। अब देखो इस समिट में ना यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की को भी इन्वाइट किया गया है। अब ज़ेलेंस्की आएंगे G7 का समिट अटेंड करने के लिए, तो वहां पे प्रधानमंत्री मोदी के साथ उनकी मुलाकात हो सकती है।
ये पहली बार होगा कि यूक्रेन वार स्टार्ट होने के बाद ज़ेलेंस्की और मोदी के बीच मुलाकात होगी। देखने वाली बात यह होगी कि इंडिया में इस साल के अंत में जो जी ट्वेंटी का समिट है, उस समिट में पार्टिसिपेट करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ज़ेलेंस्की को इनवाइट करेंगे या फिर नहीं करेंगे। मतलब समझ गए, अलग अलग समिट्स में ना ज़ेलेंस्की को इनवाइट किया जाता है यूक्रेन के साथ एकजुटता को शो करने के लिए। ज़ेलेंस्की आते हैं, उस समिट को एड्रेस करते हैं। तो देखने वाली बात यह होगा कि प्रधानमंत्री मोदी उन्हें इनवाइट करते हैं अपनी स्पीच देने के लिए या फिर नहीं करते हैं। इससे पहले प्रेसिडेंसी इंडोनेशिया के पास थी, तो इंडोनेशिया ने तो इनवाइट किया था ज़ेलेंस्की को जी ट्वेंटी का समिट में स्पीच देने के लिए। अब इंडिया की बारी है, देखने वाली बात होगी इंडिया क्या करता है। अब दूसरा देखो, चूंकि ये G7 का समिट जो है ना हिरोशिमा में आयोजित हो रहा है। हिरोशिमा में आपको पता है क्या यूएसए ने 1945 में बम गिराया था दो सिटीज में, एक हिरोशिमा में, दूसरा नागासाकी में। तो न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर ना जापान काफी इमोशनल है और उसी शहर में अब ये G7 का समिट ऑर्गेनाइज हो रहा है। तो इंडिया के देखो एकमात्र ऐसा देश है, एकमात्र नहीं कहें तो रेयर बोल सकते हैं, रेयर कंट्री है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है, बट फिर भी इंडिया ने बहुत ज़्यादा रिस्ट्रेंट रखा है। कभी किसी को धमकी नहीं दी न्यूक्लियर वेपन्स की, बहुत ज़्यादा टेस्ट भी नहीं दिए, न्यूक्लियर वेपन्स के मामले में एग्रेसिव भी नहीं है, नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी है। तो यहां से इंडिया क्या मैसेज देना चाहेगा पूरे वर्ल्ड को न्यूक्लियर वेपन्स के मामले में, यह भी एक देखने वाली बात होगी। लास्ट में देखो एक पॉइंट राइटर के द्वारा यह बोला जाता है, G7 का जो समिट है ना, G7 का जो ग्रुप है, अभी भी इसे ना एक एलीट ग्रुप माना जाता है। इसमें सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वेस्टर्न कंट्रीज हैं, पूरे वर्ल्ड को रिप्रेजेंट नहीं करता है ये ग्रुप। जबकि G20 का जो ग्रुप है वो ज्यादा वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि इसमें 20 देश हैं, इसमें डेवलपिंग कंट्रीज को भी जगह मिली है। चूंकि G20 की प्रेसिडेंसी इस बार इंडिया के पास में है तो काफी सिग्निफिकेंट है। प्रधानमंत्री मोदी क्या मैसेज देना चाहेंगे G7 के प्लेटफॉर्म से कि कैसे वर्ल्ड को ज़्यादा इंक्लूसिव बनाया जाए, कैसे रिप्रेजेंटेटिव बनाया जाए, कैसे ये इंश्योर किया जाए कि वर्ल्ड के अलग-अलग देशों की अलग-अलग तबकों की आवाज़ सुनी जाए वर्ल्ड के बड़े प्लेटफॉर्म्स पे, फॉर एग्जांपल यूएन पे। ऐसा नहीं कि छोटे देश जो वल्नरेबल हैं फॉर एग्जांपल क्लाइमेट चेंज से, उनकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं हो। ये सारी चीज़ें हैं। तो इस प्रकार से देखो दो आर्टिकल्स आज हमने डिस्कस किए। जैसा मैंने आपको शुरू में बताया 2 बजे आज लाइव वेबिनार है, तो आप उसको जरूर अटेंड कीजिएगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। फिलहाल हम इस डिस्कशन को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you very much for discussion.